गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, अपनी geography की जो सेकंड बुक है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, यह बुक अपने चल रही थी और इस बुक में आज अपने एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और वह है अपने इकाई सेकंड का फर्स्ट चैप्टर, या वैसे देखें तो अपने जो चौथा चैप्टर है मानव बस्तियां, इस चैप्टर की चर्चा अपने आज की क्लास में करेंगे। देखो हालांकि अपने जो फर्स्ट बुक थी भैया उसमें भी अपने लास्ट का चैप्टर जो था वो मानव बस्तियों का ही था, उसमें अपने लगभग लगभग बातें इनके बारे में पढ़ चुके हैं। ठीक है, अब बात करते हैं भैया अपने मानव बस्तियां क्या होती है, किस प्रकार की होती है, कितने प्रकार की होती है बस्तियां, किस कौन से ऐसे कारण है जिनसे प्रभावित होती है, इन सभी बिंदुओं के ऊपर चर्चा अपने आज की क्लास में करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे भैया बस्तियां कहते किसको है। अपने कई बार अपने नॉर्मल आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं ना कि सर ये हमारी बस्ती है, ये सर दूसरे गांव की बस्ती है, ये तीसरे गांव की बस्ती है। तो बस्ती का मतलब क्या हो गया भैया, सीधा सा ध्यान रखो, घरों का एक समूह है, मतलब जहां पर खूब सारे क्या हो, घर हो, खूब सारे मकान हो और उनमें कौन रहते हो, लोग निवास करते हो, उनको बोलते हैं मानव बस्तियां। समझ रहे, जहां पे खूब सारे मकान, मतलब 200, 400, 500 ऐसी संख्या में जहां पर क्या हो, मकान हो। अब मकान की जरूरत नहीं है कि अपने मकान पास पास में हो सकता है, दूर दूर भी हो सकते हैं, हो सकता है लंबाकार भी हो सकते हैं, हो सकता है आयताकार भी हो सकते हैं, हो सकता है अपने रेखीय भी हो सकते हैं, किसी भी संरचना में हो, लेकिन क्या होना चाहिए, घरों का एक समूह होना चाहिए और उसमें कौन रहने चाहिए, लोग निवास करने चाहिए। तो देखो अपने परिभाषा की बात करें भैया, सबसे पहले मानव बस्ती कहते किसको है, विभिन्न आकार और प्रकार के घरों का समूह है। इस वर्ड को भैया ध्यान देना, आकार और प्रकार किसी भी प्रकार के घर हो सकते हैं, छोटे भी हो सकते हैं, बड़े भी हो सकते हैं, एक मंजिल के, दो मंजिल के, बहुमंजिल के, कैसे भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या हो, घरों का समूह हो और उनमें कौन निवास करते हो भैया, मनुष्य निवास करते हो, उन्हें अपने क्या कहते हैं, मानव बस्ती कहते हैं। मतलब जहां पर खूब सारे घर हो, चाहे वो कैसे भी हो, कच्चे हो या पक्के हो, चाहे पे वो एक मंजिल के हो, चाहे पांच मंजिल के हो, कैसे भी हो, लेकिन वो क्या हो, एक इकट्ठे हो, खूब सारे हो, घरों का एक समूह हो, उनमें कौन रहते हो, लोग निवास करते हो। मतलब वहां पर लोगों का क्या होना चाहिए, निवास भी होना चाहिए, उसी को अपने क्या कहेंगे, मानव बस्ती कहेंगे। अब यह जो मानव बस्तियां होती हैं इनको अपने आकार के आधार पर जो है दो भागों में बांटा गया है, या बस्तियां जो है इनको अपने कितने भागों में बांटा है, दो भागों में बांटा है। और कौन से आधार पर, आकार के आधार पर। एक हो गई भैया अपने कौन सी बस्तियां, ग्रामीण बस्तियां, और दूसरी हो गई अपने कौन सी बस्तियां, नगरीय बस्तियाँ। अब सब जानते हो ग्रामीण बस्तियाँ कौन सी होती है, नगरीय बस्तियाँ कौन सी होती है। ऐसी बस्तियाँ जो कहाँ पर होती है भैया, गाँव में होगी, वो क्या कहलाएगी, अपने ग्रामीण बस्तियाँ। और ऐसी बस्तियाँ जो कहाँ पर होती है, नगरों में होती है, वह क्या कहलाएगी, अपने नगरीय बस्तियाँ। ये तो हो गई अपनी सीधी सी परिभाषा। लेकिन नगरीय बस्तियाँ वास्तविक रूप से कौन सी होती है, उनके लक्षण क्या होते हैं, उनकी विशेषताएं क्या होती है, ग्रामीण बस्तियाँ कौन सी होती है, उनके कार्य क्या होती है, उनकी विशेषताएं क्या होती है, इनकी अपने चर्चा करते हैं। देखो भैया, सबसे पहले बात करते हैं ग्रामीण बस्तियों की, जो गाँव में होती है, सीधी सी बात है। अब भैया जो ग्रामीण बस्तियां जो होती है, वहां के लोगों का जो प्रमुख कार्य होता है, जो उनका व्यवसाय होता है, वो क्या होता है, या तो कृषि है, या पशुपालन है, या मत्स्य पालन है, इसके अलावा खनन है, अपने दूध का कार्य है, अपने सब्जी वगैरह का कार्य है। ये सब कार्य जो है वो किनके द्वारा किया जाता है, ग्रामीण बस्तियों के लोगों के द्वारा ये कार्य किए जाते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया आपके ग्रामीण बस्तियों के द्वारा कौन से कार्य किए जाते हैं, तो आप कर सकते हो कि सर कृषि है, पशुपालन, मत्स्य पालन, खनन वगैरह। खनन मतलब खनिजों को खोद कर निकालने की प्रक्रिया, दूध का व्यापार है, सब्जी वगैरह बेचना है, ये सारी गतिविधियां जो है वो कौन कहाँ पर होती है, ग्रामीण बस्तियों में होती है। तो अपने सीधा कहे कि प्राथमिक क्षेत्र में जो गतिविधियां आती है ना भैया, मुख्य रूप से प्राथमिक क्षेत्र में कृषि, पशुपालन और मत्स्य पालन, ये सभी कार्य जो है वो किनके द्वारा किए जाते हैं, ग्रामीण बस्तियों के द्वारा किए जाते हैं। इनके अलावा भैया जो गांव के लोग होते हैं उनमें आपसी क्या होता है, जुड़ाव भी होता है, आपस में उनमें एक प्रेम भी होता है, उनमें आपस में लगाव होता है, एक प्रकार से जो सामाजिक संबंध होते हैं वो मजबूत होते हैं। गांव में हम सब भैया गांव में रहते हैं, ठीक है, तो गांव में आपने देखा होगा कि सभी लोग जो है वो आपस में मिलजुल कर रहते हैं, किसी एक की समस्या हो जाती है तो दूसरा उसकी हेल्प करता है। लेकिन शहरों में ऐसा नहीं होगा भैया, नगरों में ऐसा नहीं होता है। नगरों में तो एक दूसरे का पता ही नहीं होता कि अपना पड़ोसी कौन है। आप बड़े बड़े नगरों में चले जाओ, मुंबई में इधर आप जाके देखो, एक पड़ोसी को ये पता नहीं कि अपने पड़ोसी दूसरा कौन सा है, वह क्या काम करता है। जबकि गांव में आप किसी को पूछ लो, किसी का एड्रेस पूछ लो, किसी का नाम पूछ लो, आपको तुरंत बता देंगे। क्यों? क्योंकि गांव के जो बस्तियां होती है भैया, उनमें आपसी जुड़ाव होता है, प्रेम होता है, आपसी मेल मिलाप होता है। और ये बस्तियां जो होती है भैया, ये छोटे आकार की और विरल होती है। ग्रामीण बस्तियां जो होती है वो कैसी होती है, छोटे आकार की, मतलब मकान जो होते हैं ना वो कम होते हैं और विरल, विरल मतलब दूर दूर होते हैं। ऐसे नहीं टच टच में, टच टच में नहीं तो पास पास नहीं तो दूर दूर मकान होते हैं, उनमें थोड़ा बहुत गैप होता है। और यहाँ पर जो बस्तियों में भैया जनसंख्या होती है वो भी क्या होती है, कम होती है। ये तो हो गई अपनी ग्रामीण बस्तियों के कार्य और उनकी विशेषताएं। अब इनका उल्टा कर दो भैया, वो कौन सी हो जाए अपनी नगरीय बस्तियां। यहाँ पर कौन से क्षेत्र की गतिविधियां है, प्राथमिक क्षेत्र की है, या यहाँ पर कौन सी आ जाएगी भैया, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र से संबंधित कार्य। मतलब नगरीय बस्तियों के जो कार्य होते हैं वो द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र से संबंधित गतिविधियों से संबंधित कार्य होते हैं। कोई उद्योग से संबंधित है, बैंकिंग, संचार, परिवहन, कुछ भी मान लो अपने, ठीक है।
दूसरा भैया, इनमें जुड़ाव, मेल मिलाप, लगाव जो है वो कम पाया जाता है। मतलब गाँव के लोगों के मुकाबले क्या होता है, कम होता है। एकांत में रहना पसंद करते हैं, लिमिटेड मेल मिलाप रखते हैं। अपने जैसे होली दीपावली का पर्व होता है तो भैया गाँव में अपने कितने मेल मिलाप होता है, हम एक दूसरे के घरों में जाते हैं, मिठाइयाँ वितरित करते हैं, धोख वगैरह देते हैं, राम राम वगैरह प्रणाम वगैरह करने जाते हैं, जबकि शहरों में ऐसा नहीं है। शहरों में अगर है तो भी वह क्या है, लिमिटेड है, बहुत ही कम है। इसके अलावा भैया यहाँ पर ये जो बस्तियां होती है ये कैसी होती है, बड़े आकार की होती है। देखो इनमें अंतर भी ध्यान रख लेना, अंतर पूछ ले तो ये अंतर भी है, यहाँ पे छोटे आकार की, यहाँ पे बड़े आकार की हो गई। लेकिन यहाँ की जो बस्तियां होगी वो कैसी होगी, सघन होगी। सघन मतलब यहाँ पर मकान जो है वो पास पास में होंगे, जबकि ग्रामीण बस्तियों में जो मकान होते हैं भैया वो दूर दूर होते हैं। और जनसंख्या जो है भैया वो क्या होगी, नगरीय बस्तियों में ज्यादा होगी। जैसे अपने इतिहास में पढ़ते हैं भैया बंबई के चौल पढ़ाया था मैंने आपको, तो चौल में आप देखते हो भैया, चौल में अपने एक ही रूम जो होता है या एक ही जो चौल होती है उसमें हजारों की संख्या में लोग निवास करते हैं, जबकि गांव में ऐसा नहीं है। समझ रहे हो? तो ये क्या है भैया, अपने बस्तियों जो है इन बस्तियों को आकार के आधार पर दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक तो है ग्रामीण बस्तियां, एक है नगरीय बस्तियां। जो गांव में होगी वो ग्रामीण, जो नगरों में होगी वो नगरीय। इनमें प्राथमिक गतिविधि, इनमें द्वितीयक और तृतीयक, इनमें भैया मेल मिलाप जुड़ाव कम, इनमें अपने ये सॉरी ज़्यादा होता है, इनमें थोड़ा कम होता है, इनमें जनसंख्या कम होती है, इनमें जनसंख्या ज़्यादा होती है, इनमें घर जो होते हैं वो विरल होते हैं, इनमें घर जो होते हैं वो सघन होते हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे भैया अपने किन की, ग्रामीण बस्तियों की। देखो भैया ग्रामीण बस्तियां जो है, इन ग्रामीण बस्तियों को अपने चार भागों में बांटा गया है। ग्रामीण बस्तियां जो है इनके अपने चार प्रकार की होती है, या ग्रामीण बस्तियां जो है वो चार रूपों में पाई जाती है। पहला जो प्रकार है भैया वो है अपने गुच्छित या संकुलित अथवा आकेंद्रित बस्तियां। गुच्छित या संकुलित अथवा आकेंद्रित। गुच्छित, देखो भैया इस वर्ड से पकड़ लो अपने, गुच्छित मतलब गुच्छा। जैसे अंगूर का गुच्छा आपने देखा होगा, अंगूर के गुच्छे में क्या होता है भैया, खूब सारे अंगूर एक साथ होते हैं नहीं, पास पास में होते हैं नहीं होते, तो वो एक पास पास में होते हैं तो वो किस, उनको अपने क्या बोलते हैं, गुच्छा ही तो बोलते हैं। तो ये गुच्छित जो बस्तियां होती है ना भैया, ग्रामीण बस्तियां, इनमें मकान जो होते हैं वो कैसे होते हैं, पास पास में होते हैं, टच टच में होते हैं, समझ रहे हो। देखो इन बस्तियों की भैया जो आकृति है वो या तो आयताकार, आयताकार कैसे, इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से आयताकार हो गई मान लो, ठीक है, इधर मकान हो गए अपने, आपको ये पहले भी मैं समझा चुका हूं, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपके। इस प्रकार से आयताकार हो गए, या फिर हो गए भैया रेखीय, मतलब जैसे मान लो ये है अपने कोई नदी का रास्ता है, कोई नहर है या कोई रास्ता है, इधर दोनों ओर बस गए, ठीक है। ये कैसी हो गई? रेखीय या फिर अरीय होते हैं भैया। अरीय मतलब जहां पर मतलब कई इस प्रकार से कई रास्ते जो है वो आकर एक स्थान पे मिलते हैं और इन रास्तों के चारों ओर जो है मकान बनने प्रारंभ हो जाते हैं, वो कैसी हो गई? अरीय। तो कहने का मतलब हो गया कि जो गुच्छित या संकुलित या आकेंद्रित बस्तियां होती है भैया, उनका आकार या तो आयताकार भी हो सकता है या रेखीय भी हो सकता है या अरीय भी हो सकता है। इस प्रकार की ये बस्तियां पाई जाती है। दूसरी बात भैया, इनमें मकान कैसे होंगे? पास पास में होंगे, टच टच में होते हैं। देखो गुच्छित, गुच्छित का मतलब गुच्छे के रूप में, नजदीक नजदीक, ठीक है। तो इनमें मकान जो होते हैं वो पास पास होते हैं या अपने कहते दूसरी भाषा में सघन होते हैं, ठीक है। तथा यहाँ की जो गलियां और जो सड़कें होती है वो क्या होती है भैया? कम चौड़ी होती है। चौड़ाई जो होती है उनकी क्या होती है? सड़कों की या गलियों की या जो रास्ते जो होते हैं उनकी चौड़ाई जो होती है वो क्या होती है? अपने कम होती है। ये बस्तियां उपजाऊ, अब कहां पर भैया ये बस्तियां बसेगी? ये बस्तियां भैया वहां पर मकान सघन कहां पे होंगे? जहां पे या तो कोई अच्छा रोजगार है, जहां की भूमि अच्छी उपजाऊ है, जहां की भूमि या जहां का जलवायु या जहां के भौतिक कारक जो है अच्छे हैं, जहां की सांस्कृतिक या मानव जनित जो दशाएं हैं वो अच्छी है, वहां पर तो इस प्रकार की बस्तियां बसेगी। तो इस प्रकार की बस्तियां जो है भैया उपजाऊ जलोढ़ मैदानों में, जलोढ़ मैदानों में भैया जहां पर जल की अधिकता है, जहां पर कृषि की अच्छी दशाएं हैं वहां पर, या अपने उत्तरी पूर्वी राज्यों तथा रेगिस्तानी क्षेत्रों में। उत्तरी पूर्वी राज्यों का मतलब इस साइड के अपने जो स्टेट्स है भैया वहां पर इस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है, अथवा रेगिस्तानी क्षेत्रों में। अब आप कहोगे सर रेगिस्तानी क्षेत्रों में कहां पर? रेगिस्तानी क्षेत्र में भैया वहां पर इस प्रकार की बस्तियां पाई जाएगी जहां पर जल की उपलब्धता होगी। रेगिस्तान में कई जगह ऐसी है भैया जहां पर अच्छा जल मिलता है, अच्छा जल पाया जाता है, जहां पर जल की कमी नहीं है, तो उस स्थान पर आप नोट करना वहां पर आसपास में काफी घर बने होंगे, आसपास में काफी मकान बने होंगे, वहां पर बस्तियां बस गई है। क्यों? क्योंकि वहां पर उनको क्या प्राप्त हो रहा है? जल प्राप्त हो रहा है। तो गुच्छित बस्तियां जो है वो कहां पर पाई जाती है? अपने उपजाऊ जलोढ़ मैदानों में, उत्तरी पूर्वी राज्यों में तथा रेगिस्तानी क्षेत्रों में ये इस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है। उत्तरी पूर्वी राज्यों में या अपने रोजगार की दृष्टि से देखिए, औद्योगिक क्षेत्रों की दृष्टि से देखिए, तो उद्योग जो है वो लगभग लगभग इसी साइड के राज्यों में है, तो वहां पर लोग रोजगार करने के लिए जाते हैं और वहां पर निवास करने लग जाते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई भैया अपने कौन सी बस्तियां, गुच्छित या संकुलित अथवा आकेंद्रित, ठीक है। दूसरी अपने जो बस्तियां आती है वो है भैया अपने अर्धगुच्छित।
अर्धगुच्छित अथवा विखंडित बस्तियां। देखो यहां पर ये कैसी है, गुच्छे के रूप में है, गुच्छित है, ठीक है। अर्धगुच्छित का मतलब क्या हो गया, इनसे टूटकर कुछ मकान अलग हो गए, इनके साथ में नहीं रह रहे, वो थोड़ा सा साइड में जाकर रहने लगे, गांव से बाहर जाकर रहने लगे, वो कैसी बस्तियां हो गई भैया, अर्धगुच्छित। मतलब यहां पर तो पूरी गुच्छित है, मतलब यहां पर तो सारे मकान जो है वो पास पास में, यहां पर देखो क्या हो रहा है, गुच्छित बस्ती से अलग होने से इन बस्तियों का क्या होता है, निर्माण होता है। जैसे मान लो भैया 500 मकान है, उन 500 मकानों में से 5 मकान जो है वो 5 मकान वाले व्यक्ति जो है वो गरीब है, बाकी के लोग जो है इनको परेशान कर रहे हैं। या मान लो ये 5 मकान वाले हैं, ये चाहते हैं कि यार अपने थोड़ा सा शांत एरिया में रहेंगे, अपने इस भीड़ में नहीं रहेंगे, तो वो 5 जो है वो गांव से थोड़ा सा साइड में जाकर अपने मकान बना लेते हैं, तो वो किसी बस्तियां हो गई अपने अर्धगुच्छित बस्तियां। और ये किन से अलग होती है, गुच्छित बस्तियों से अलग होती है। इन्हीं में से अलग हो जाएंगे भैया कुछ मकान और बाहर जाकर साइड में जाकर थोड़ा सा दूर जाकर अपना निवास स्थान बना लेंगे। गांव के मध्य में होकर गांव से थोड़ी दूर, मतलब गांव से ये थोड़ी सी दूर जाकर जो है वो क्या कर लेते हैं, अपना निवास बना लेते हैं। जैसे भैया आपने देखा होगा वर्तमान समय में अपने गांव से ढाणियां जो होती है या जो खेत होते हैं उन खेतों में लोग निवास कर रहे हैं। मूल जो उनका उद्गम था अपने जो पहले वो गांव में रहते थे, लेकिन अब गांव को उन्होंने छोड़ दिया और खेत में निवास करने लग गए हैं, ठीक है। या कई बार देखते हो कि कुछ गरीब लोग होते हैं, पिछड़े वर्ग के लोग होते हैं, उनको गांव के लोगों के द्वारा प्रताड़ित किया जाता है या गांव के लोगों द्वारा उनके ऊपर दबाव डाला जाता है, तो वो गांव से थोड़ा बाहर की तरफ रहते हैं। या कुछ लोग जो है वो अपनी इच्छा से, स्वयं की इच्छा से कि यार हमको तो थोड़ा सा इस भीड़ भाड़ से थोड़ा सा बाहर रहना है, हमें पढ़ना है, हमें एक प्रकार से स्वस्थ माहौल चाहिए, हमें स्वस्थ जलवायु चाहिए, हमें शोर शराबा नहीं चाहिए, तो इस प्रकार की जो बस्तियां होगी वो कैसी होगी, अर्धगुच्छित, ठीक है। ये बस्तियां भैया अपने गुजरात के मैदानी भागों में और राजस्थान के कुछ भागों में पाई जाती है। नंबर 3 आती है भैया पल्लीकृत अथवा पल्ली बस्तियां। पल्लीकृत अथवा पल्ली बस्तियां। देखो भैया, किसी बड़े गांव से अलग होकर, किसी बड़े गांव से अलग होकर, मतलब ये जो है भैया इसी का रूप है एक प्रकार से ये भी, ठीक है। इसमें भी अलग ही हो रहे हैं, इसमें भी क्या हो रहे हैं, अलग है, लेकिन इससे छोटा रूप है ये पल्लीकृत बस्तियां। ये क्या है, सबसे छोटी बस्तियों का रूप है, सबसे छोटी बस्तियां है कौन सी, पल्लीकृत। सबसे बड़ी हो गई आपके ये, ठीक है, और सबसे छोटी कौन सी है ये। इसमें क्या होगा भैया, किसी बड़े गांव से अलग होकर, अलग कब होंगे, या तो अपनी इच्छा से हो जाएंगे या प्रेशर में हो जाएंगे।
कोई दबाव आ गया अपने ऊपर, कोई प्रेशर आ गया तब अलग हो जाएंगे, या अपनी स्वयं की इच्छा से हो जाएंगे। ये क्या करते हैं भैया, गांव से बाहर की ओर जाकर निवास करने लग जाते हैं। इन बस्तियों को भैया अपने पाना, पाडा, पाली, नगला और ढाणी भी कहा जाता है। अब ढाणी नाम आ गया तो यहां पर आप समझ गए होंगे, क्योंकि लगभग लगभग आप ढाणी से परिचित हो। अपने गांव में होती है, ये जाटों की ढाणी है, ये राजपूतों की ढाणी है, ये पिलानियों की ढाणी है, ये पूनियों की ढाणी है, ये डाखाओं की ढाणी है। सुना होगा आपने नाम कई बार इस प्रकार के। तो वो ढाणियां होती क्या भैया, वो ढाणी क्या होती है, पांच दस मकान ही तो होते हैं ना। वो क्या करते हैं, अपने मूल गांव को छोड़कर बाहर की तरफ रहने लग जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, अपने पल्लीकृत बस्तियां, सबसे छोटी बस्तियों का रूप यही है, ठीक है। ये सबसे छोटे आकार की बस्ती होती है। यहां पर भैया इन वर्ड्स को आप, इन नामों को जरूर से ध्यान रखना, कौन सी बस्तियां जो है उन्हें पाडा कहा जाता है, या पाना या पाली या नगला या ढाणी के नाम से जाना जाता है, तो वह कौन सी होगी, पल्लीकृत बस्तियां, और ये सबसे छोटी बस्तियां होती है। नंबर चार आ रहा है भैया परिक्षिप्त अथवा एकाकी बस्तियां। परिक्षिप्त अथवा एकाकी बस्तियां, देखो इसका उल्टा करो भैया, इसमें क्या हो रहा है, गुच्छित, मतलब इसमें क्या है, मकान पास पास में है, इसमें मकान कैसे हो जाएंगे भैया, दूर दूर हो जाएंगे। एकांकी मतलब एक एक, एक अठे एक अठे एक अठे एक अठे, समझ रहे हो आप। तो यहां पर घर दूर दूर होते हैं, जैसे भैया जंगलों में, जंगलों में आपने देखा होगा, ठीक है, या फिर पहाड़ियों के ढालों पर, जो ढालनुमा पहाड़ी होती है भैया वहां पर देख लो, या फिर अपने चारागाह भूमि पर जहां पर अपने पशुओं को चराते हैं वहां पर। तो कहने का मतलब हो गया, देखो यहां पर एक बार ध्यान देना, सुदूर जंगलों में, पहाड़ियों के ढालों पर और चारागाहों पर इस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है। तो भैया यहां पर ये तीनों नाम जो मैंने आपके सामने लिखे हैं, यहां पर तीनों पर ही भैया कृषि का कार्य नहीं होता। तो कहने का मतलब हो गया ऐसी भूमि जो कृषि योग्य नहीं है, जहां पर कृषि कार्य नहीं किया जाता, वहां पर भैया इस प्रकार की बस्तियां बसती है। जैसे अपने मेघालय है, अपने उत्तराखंड है, अपने केरल है, हिमाचल प्रदेश है, वहां पर इस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है। ये थी भैया अपने ग्रामीण बस्तियों के प्रकार या उनके रूप। अब इसी में भैया एक टॉपिक और है, अपने बस्तियों के प्रारूप के लिए उत्तरदायी कारक। हालांकि इसकी चर्चा आपने जब फर्स्ट बुक पढ़ी थी मानव बस्तियां वाली, उसका जो चैप्टर पढ़ा था उस समय भी अपने चर्चा की थी कि बस्तियां जो है उनको कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं, कहां पर बस्तियां बसती है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बताया हुआ भी है भैया अपने जैसे भौतिक कारक है, भौतिक कारक में जैसे मान लो जलवायु है, किसी स्थान की ऊंचाई है, जहाँ की जलवायु अच्छी होगी वहाँ पर बस्तियाँ बसेगी, ऊंचे स्थानों पर बसेगी भी ऐसी, ठीक है। जहाँ की प्रकृति अच्छी होगी, जहाँ का धरातल अच्छा होगा, जहाँ पर जल की उपलब्धता अच्छी होगी वहाँ पर बस्तियाँ बसेगी। दूसरे अपने कह सकते हैं सांस्कृतिक और मानवजनित कारक। सांस्कृतिक और मानवजनित का मतलब मतलब जहाँ के मानव कैसे हैं, किस धर्म के लोग हैं, कौन सी जाति के लोग हैं, वहाँ का समाज कैसा है, वहाँ के समाज की संरचना कैसी है, उसके आधार पर बस्तियाँ बसती है। तीसरा अपने कह सकते हैं कि जहाँ पर भैया आपको सुरक्षा उपलब्ध होगी, समझ रहे हो, जहां पर मतलब एक सुरक्षा का माहौल होगा, जहां पे चोरियां नहीं होगी, डकैतियां नहीं होगी, जहां मारपीट, हिंसा, भेदभाव इस प्रकार की गतिविधियां जहां पर नहीं होती है वहां पर भी भैया बस्तियां ज्यादा बसती है। जैसे आपसे पूछ ले कि आप राजस्थान में बसना पसंद करोगे या जम्मू कश्मीर में बसना पसंद करोगे, तो 99% का आंसर होगा कि सर हम राजस्थान में निवास करना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि राजस्थान में भैया आपको सुरक्षा प्राप्त हो सकती है। हालांकि जम्मू में भी अब तो पहले जैसी बात नहीं रही है, लेकिन फिर भी भैया वहां पर कुछ अपने रिस्क ही है एक प्रकार से देखें तो। कहने का मतलब है ये क्वेश्चन अपने बस्तियों के प्रारूप के लिए उत्तरदायी कारक कौन कौन से, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, मोटा मोटा वापस आपको बता दिया। भौतिक कारक है, मानव जनित कारक है, सांस्कृतिक कारक है, सुरक्षा संबंधी कारक है। ये जहां पर भैया बेटर होंगे वहां पर बस्तियां बसेगी, ये जहां पर नेगेटिव होंगे वहां पर बस्तियां नहीं बसेगी या कम बसेगी, ठीक है। तो ये थी भैया अपने आज की क्लास। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। That's all.